Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज की वीडियो में हम laddu gopal जी के लिए पोशाक बनाएंगे। ये देखिए, हमने काफ़ी हैवी पोशाक बनाई है और बहुत ही खूबसूरत है। जब आप इसे अपने गोपाल जी को पहनाएंगे तो बहुत ही सुंदर लगेगी। तो आज हम ये पोशाक बनाएंगे और इसके साथ हमने आज इस तरह की चोली बनाई है। ये देखिए, तो ये पोशाक बनाना बहुत ईजी है, आप बहुत आसान तरीके से अपने गोपाल जी के लिए बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा मटेरियल भी नहीं हमने यूज़ किया है, बस एक ये बूटी है जो हमने एक्स्ट्रा में यूज़ किया है। बाकी ये पतली पतली लेस है, आपको ईजिली मार्केट में अवेलेबल हो जाएगी। इस बूटी की जगह पे भी आप बटन लगा सकते हैं, बाकी आप नग लगा के भी सिर्फ छोड़ सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले गाइस, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और अगर आपने मुझे अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो मुझे वहाँ पे भी फॉलो करिए। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Amriti fashion villa fifty, या फिर लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं और बनाते हैं गोपाल जी के लिए ये ब्यूटीफुल सी हैवी पोशाक। ये देखिए, सबसे पहले हमने यहाँ पे डायमीटर कट कर लिया है। ये हमने आठ इंच का डायमीटर कट किया है। ये देखिए, ये पोशाक आप तीन और दो नंबर दोनों साइज के kanhaji को पहना पाएंगे। तो डायमीटर कट करना है, मैंने पहले भी अपनी काफ़ी सारी वीडियो में बताया है। लिंक आपको मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप चेक कर सकते हैं। और इसके पीछे हमने लगाया हुआ है ये अस्तर का फैब्रिक। हमने यहाँ पे रेड कलर का अस्तर का फैब्रिक प्रेस करके चिपका दिया है। और इसके बाद एक और हमने अस्तर का फैब्रिक लिया है, हम दोनों साइड से इसे कवर करेंगे। तो ये वाला अस्तर का फैब्रिक देखिए हमारे सर्कल से थोड़ा थोड़ा सा बड़ा है। हमने क्या करना है, यहाँ पे इस तरह से ऐसे पलट के रखना है और सिलाई लगा देनी है चारों साइड से। चलिए सिल देते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए, यहाँ पे हमने सिलाई लगा दी है। अब हम क्या करेंगे, इसे इस तरह से फोल्ड करेंगे। ये हमने एक बार फोल्ड किया, एक बार और फोल्ड करेंगे, दो बार फोल्ड करके यहाँ पे हम छोटी सी कमर कट करेंगे। बहुत बड़ी कमर नहीं कट करनी है, छोटी सी ही कमर कट करेंगे। ये देखिए, हमने कट कर दिया। कट करने के बाद हम क्या करेंगे, इसे यहाँ से ऐसे खोलेंगे। खोलने के बाद कहीं भी एक जगह से आप इसे ऐसे कट करके अलग कर सकते हैं, क्योंकि गोपाल जी को पहनाना भी होता है। अब देखिए, यहाँ पे आपको तीन लेयर दिखेंगी, एक पहले अस्तर, फिर बुकरम। ये देखिए, और सॉरी तीन लेयर नहीं, दो लेयर दिखेंगी, एक अस्तर एक बुकरम। आपको क्या करना है, यहाँ से ऐसे सिलाई लगा देनी है, यहाँ से यहाँ तक। चलिए लगा लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे इसे सिल दिया है। अब हमने यहाँ पे ये नेट का फैब्रिक कट किया है। यहाँ पे इसकी चौड़ाई आपको कितनी रखनी है, यहाँ से जो अभी आप कटिंग करेंगे इसी से आप मेज़र करें, इससे आपको एक इंच एक्स्ट्रा चौड़ाई रखनी है इसकी। और लंबाई में हमने पैंतालीस पैंतालीस इंच के दो पीसेस लिए हैं। हमने क्या करना है, यहाँ पे इस तरह से प्लेट बनानी है। बहुत ही सिंपल और आसान सा तरीका है। ये देखिए, दोनों साइड से आप पकड़ के इस तरह से रखें और सिलाई आपको एक ही साइड से चलानी है। यहाँ पे यहाँ पे प्लेट डालनी है, काफ़ी घनी प्लेट डालेंगे। चलिए हम प्लेट डाल लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे कि क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे ये प्लेट डाल दी है, बहुत आसान तरीके से पड़ गई, कोई दिक्कत नहीं हुई है। अब हम क्या करेंगे, अपने बेस के ऊपर इसे रखेंगे इस तरह से और ये पूरे राउंड पे यहाँ से इसे ऐसे रख के सिलाई लगा देंगे। ये देखिए, इसे ऐसे फैला देना है चारों साइड से और पूरा यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगानी है राउंड पे। चलिए लगा लेते हैं, फिर आगे दिखाएंगे क्या करना है।
ये देखिए यहाँ पे हमने यहाँ से सिलाई लगाने के बाद नीचे से भी सभी प्लेट को ऐसे एक बार हाथ से ऐसे किया, फिर सिल दिया। कुछ हमें बराबर या सेट नहीं करना पड़ा है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक दिख रहा है, ये देखिए पीछे से आपको दिखेगा, यहाँ से जो एक्स्ट्रा फैब्रिक दिख रहा है इसे हम कट करके हटाएंगे और यहाँ पे भी कुछ एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे भी हम कट करके हटाएंगे। चलिए हम जल्दी जल्दी से इसे कट कर देते हैं। ये देखिए हमने यहाँ पे ये कटिंग कर दी। अब हमने यहाँ पे ये टिश्यू रिबन लिया है। हम क्या करेंगे, टिश्यू रिबन की हेल्प से यहाँ पे इस तरह से ऐसे लॉक करेंगे। ये देखिए इस साइड से भी और इस साइड से भी। चलिए हम इतना काम करते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे टिश्यू रिबन की हेल्प से लॉक कर दिया दोनों साइड से। अब हमें यहाँ पे नेफा बनाना है। तो नेफे के लिए हमने यहाँ पे ये गोल्डन कलर में फैब्रिक लिया। आप कोई भी प्लेन भी फैब्रिक ले सकते हैं, मेरे पास प्लेन फैब्रिक नहीं था तो मैंने ये फैब्रिक ले लिया। प्लेन फैब्रिक से भी आसानी से हो जाएगा। हम क्या करेंगे, इसमें से देखिए ऐसे तिरछी पट्टी कट करेंगे और एक पट्टी बोलते हैं इसे। हमें अपने फैब्रिक में से तिरछा तिरछा कट करना होता है। तो यहाँ से हम ये देखिए ऐसे कट करेंगे। ये हमने कट कर लिया। अब हमें क्या करना है, यहाँ से इसे ऐसे बराबर करना है और बराबर करने के बाद ये देखिए एक बार यहाँ से फोल्ड करेंगे, फिर एक बार और फोल्ड करेंगे और यहाँ पीछे की साइड से हम लगाएंगे। यहाँ पे ऐसे रख के हमें सिलना है। ऐसे करके हम यहाँ पूरे राउंड पे इसे सिलेंगे। चलिए सिल लेते हैं, फिर आगे दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे इसे सिल दिया है। अगर सिलने के बाद ये इस तरह से हल्का हल्का सा खड़ा होता है, समझिए आपका एकदम परफेक्ट लग रहा है नेफा। अब हम क्या करेंगे, इसे ऐसे पलट के हम फ्रंट पे ले आएंगे और लास्ट में हमने हाफ इंच एक्स्ट्रा रख के तब ये गोल्डन वाला फैब्रिक कट किया है। ये देखिए यहाँ पे हाफ इंच एक्स्ट्रा है, इसे ऐसे आपको मोड़ना है, फिर ऐसे फ्रंट पे पलट देना है। ये देखिए पूरा ये आसानी से आपका पलट जाने वाला है। इस तरह से आप देखें कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके बीच में हम अपनी ये डोरी डाल देंगे ऐसे करके। आपको ध्यान देना है कि डोरी नहीं सिलनी है। यहाँ पे ऐसे डोरी डालेंगे और इस पर सिलाई लगा देंगे। चलिए हम इतना काम करते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए यहाँ पे हमने इसे स्टिच कर दिया है और इसके बाद हमने यहाँ पे ये लेस ली है। ये देखिए इस तरह की पर्ल वाली लेस आती है, ये हमने ली है। हम क्या करेंगे, इस पर यहाँ से इस तरह से लगाएंगे।
ये देखिए, ऐसे करके हमें पूरे राउंड पे लगाना है। चलिए लगा लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए, हमने यहाँ पे पूरे राउंड पे ये पर्ल वाली लेस लगा दी, हमने पीछे की साइड से लगाई है। अब हमने यहाँ पे गोल्डन कलर की इस तरह की लेस ली है। ये बहुत पतली लेस है, बहुत चौड़ी नहीं है, क्योंकि बहुत चौड़ी लगाएंगे तो हमारी ड्रेस अच्छी नहीं लगेगी। ये देखिए, इस तरह से हम यहाँ से सिलाई को कवर करने के लिए एक बार इसे भी लगा लेंगे। ये देखिए पूरे राउंड पे चलिए लगा लेते हैं। और लगाने के बाद हमने देखिए क्या करना है, इस तरह की बूटी है मेरे पास, ये हम यहाँ यहाँ से ऐसे एक एक लगा लेंगे। इसे हमें चिपकाना पड़ेगा, आप चाहें तो सुई धागे से सिल भी सकते हैं। ऐसे करके पूरे राउंड पे लगाना है। चलिए हम इतना काम करते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे। अब देखिए गाइस, ड्रेस तो हमारी कंप्लीट हो गई। चोली के लिए हमने ये गोल्डन वाला फैब्रिक जिसे हमने कमर बनाई थी वो वाला बुकरम के ऊपर पेस्ट किया है। और यहाँ पे इसकी लंबाई हमने रखी है पाँच इंच और चौड़ाई हमने रखी है लगभग दो इंच, दो इंच से हल्का सा अधिक है। हम क्या करेंगे, एक बार यहाँ से फोल्ड करेंगे और एक बार यहाँ से फोल्ड करेंगे। ये देखिए हमने दो बार फोल्ड किया। अच्छे से फोल्ड करें, कहीं से छूटेगा तो फिर वही ऊंचा नीचा कट हो जाएगा। हमने फोल्ड कर दिया और अब हम इसे कट करेंगे। तो देखिए इस तरह से हमें सेप देनी होती है। ये हमने सेप दे दी और यहाँ से हम नेक कट कर लेते हैं। बहुत बड़ी नेक ना कट करें, मैं हर बार बोलती हूँ। ये देखिए ये हमारी चोली हो गई। यहाँ से इसे कट करके अलग कर देंगे और यहाँ पे भी हम हल्की सी सेप दे देंगे। ये हो गया हमारा। अब हमें क्या करना है, इसे आप चाहें तो चारों साइड से हल्का हल्का सा बर्न करके छोड़ सकते हैं और आप चाहें तो इस तरह से ये देखिए टिश्यू रिबन की हेल्प से लॉक कर सकते हैं। चलिए हम लॉक कर लेते हैं, फिर आगे आपको दिखाएंगे क्या करना है। ये देखिए हमने यहाँ पे चोली को लॉक कर दिया, चारों साइड से लॉक कर दिया अच्छे से। और यहाँ पे ये टिश्यू रिबन एक बार लगा दिया है, ये हमारे बांधने के काम आएगा। ये एक साइड से इस तरह से आएगी, दूसरे साइड से इस तरह से आएगी, फिर हम ये टिश्यू रिबन की हेल्प से बांधेंगे। इस पर आप कोई भी रेड कलर की ज्वेलरी बनाएंगे तो बहुत ही खूबसूरत लगेगी। और ये देखिए ये हो गई पोशाक। तो पोशाक के साथ इस तरह आएगी चोली, आप देखें बहुत ही खूबसूरत लगी। और पोशाक पे भी हमने नग लगाया, अभी हमारा ये नग सूखा नहीं है। तो देखें बहुत ही खूबसूरत लग रही है हमारी पोशाक। आशा करती हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। सो फ्रेंड्स, अब मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।